ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Aarogya में। मैं हूं आपके साथ ऋचा भाटी और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है Vaid Deepak Kumar जी। और वैद्य जी आइए देखते हैं अब आपके कौन से पेशेंट हैं जिन्होंने अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर किए।
जी।
मैं एस पी शर्मा देहरादून का रहने वाला हूँ। सन बारह से मुझे सोरायसिस की बीमारी थी, बहुत खुजली होती थी और खुजलाने से बहुत बहुत खून निकल जाता था, मेरे कपड़े भी खून में भर जाते थे, धोने में भी बहुत दिक्कत होती थी। फिर एक दिन डॉक्टर साहब का इंटरव्यू मैंने टीवी पर देखा और उस, उसके बाद मैं डॉक्टर साहब से मिला। डॉक्टर साहब से मुझे आश्वासन दिया कि मैं आपकी बीमारी बिल्कुल ठीक कर दूंगा। उनकी दवाई खाने के बाद वास्तव में मैं बिल्कुल ठीक हो गया। बिल्कुल बीच में फिर मुझे अंग्रेजी दवाई खानी पड़ी, फिर मुझे मेरी तबीयत खराब हो गई, फिर डॉक्टर साहब के पास आया, फिर दवाई खाई और मैं बिल्कुल ठीक हो गया। और मैं उन्हीं से इलाज करवा रहा हूँ। भगवान की दया से मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ।
देहरादून से mister S P Sharma ji, cirrhosis की प्रॉब्लम थी और जैसे कि मैं पहले कहती हूँ कि इस प्रॉब्लम से रिलेटेड हमारे पास बहुत सारे कॉल्स भी आते हैं और इवन आपके काफ़ी सारे पेशेंट्स भी ऐसे देखे हैं। तो मैं चाहती हूँ आप हमारे दर्शकों को बताएं ये जो बीमारी है इसका खास कारण क्या है और क्या Treatment आपने इनको दिया।
हमारी बॉडी के सेल्स सबके बनते हैं, मरते हैं, बनते हैं, मरते हैं, सभी के साथ है। लेकिन कई बार अननोन कारण से हमारी बॉडी के सेल्स ज़्यादा बनने लगे और मरने कम लगे, तब ये बीमारी बनती है सोराइसिस। इसको Ayurveda में मंडल कुष्ठ भी कहा है। कुष्ठ तो नहीं है लेकिन कुष्ठ की तरह दुष्ट बहुत है। इसके वैसे तो अननोन कारण है, कोई अधिकतर चिकित्सक इसको जेनेटिक मानते हैं और कभी-कभी हमारा विरुद्ध आहार सेवन भी हो तब भी ये दिक्कत बन जाती है। और इसमें हमारी खाल के ऊपर पपड़ी जमने लगती है और उतरने लगती है पपड़ी, जैसे कि प्याज के छिलके उतरते हों। और उसमें खुजा भी बहुत आती है और कई बार खुजाते खुजाते आदमी इतना परेशान हो जाता है कि उसमें खून भी निकलने लगता है। प्याज छिलके की तरह छिलके उतरे प्राय, पीव स्राव हो सर्वदा, गड्ढा भी पड़ जाए, वृद्धिगत हो कब्ज से यह चमड़ी गत रोग, अशन अनियमित से सदा और विरुद्ध प्रयोग। वैसे तो हमारे जितनी भी बीमारी हैं उनका मूल कारण कब्ज है और कहा भी गया सर्वे रोग मलाशरा। हमारे शरीर के अंदर जब कब्ज बढ़ जाए और मल सड़ने लगे, उस मल के सड़ने से हमारा पाचक रस दूषित हो जाता है।
और रक्त के साथ मिलने के बाद इस तरह की बीमारी बहुत तेज़ी से बनती है। इनके साथ भी यही दिक्कत थी। Ayurveda की कुछ दवाएं इसमें बहुत अच्छा काम करती हैं। कुछ लोग इसको खुजली का रोग मान करके गंधक इत्यादि का प्रयोग ज़्यादा करते हैं, जबकि गंधक का इसमें रोल है इतना नहीं। Ayurveda की दो तीन दवाई हैं, जैसे कि एक पंचतिक्त घृत गुग्गुल इस बीमारी के लिए बहुत प्रसिद्ध है। दूसरा रक्त विकार नाशक, हम अपनी एक फार्मेसी में दवाई बनाते हैं, उष्वा, चोपचीनी, मजीठ और महामंजिष्ठ आदि क्वाथ घनसत्व द्वारा निर्मित रक्त विकार नाशक। तीसरा आरोग्यवर्धिनी। पहले लोग अपने घर में आरोग्यवर्धिनी, चंद्रप्रभा और संजीवनी ये जरूर रखते थे और जब मौसम बदलता था तो घर के सभी लोग संजीवनी वटी का सेवन करते थे और चंद्रप्रभा वटी लेडीज़ हो जेंट्स हो, यूरिनरी सिस्टम के लिए और हड्डियों की ताकत के लिए यह बहुत प्रसिद्ध दवा है Ayurveda की। तीसरा आरोग्यवर्धिनी, हमारे शरीर को आरोग्य बढ़ाए उसको कहते हैं आरोग्यवर्धिनी। इसके अंदर कुटकी मुख्य घटक है और कुटकी जिसको केदार कड़वी भी कहते हैं, बद्रीनाथ केदारनाथ की तरफ लोग इसको शुगर के लिए बेचते हैं। वैसे तो Ayurveda में कहा मीठे को मारता है कड़वा, लेकिन ये लीवर के लिए बहुत ही अच्छी दवा है। और कुटकी जिसकी महिमा जितनी कहूँ उतनी ही कम है। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत से पेशेंट जो लीवर के असाध्य थे उनको साध्य होते देखा है। और इसके अंदर एक भस्म डलती है, ताम्र भस्म। वैसे ये हैवी मेटल है, यदि ये ऑर्गेनिक फॉर्म में पूरी कन्वर्ट है तो अमृत तुल्य है, और यदि ताम्र भस्म कच्ची रह जाए तो बहुत नुकसान करती है। इसलिए किसी अच्छी फार्मेसी की ही ताम्र भस्म द्वारा निर्मित यह दवा आरोग्यवर्धिनी सेवन करनी चाहिए। बहुत से लोग कच्ची इसमें भस्म डाल देते हैं जिससे फ़ायदा कम नुकसान ज़्यादा होता है। मैंने इनको पंचतिक्त घृत गुग्गुल, आरोग्यवर्धिनी और साथ में रक्त विकार नाशक, इन तीनों की दो दो गोली और साथ में हम एक दवा बनाते हैं नीम घनवटी। इसके लिए मैं इतना ही कहूँगा, हमारे शरीर से कैसे भी कीड़े हों नीम निकालता है। नीम पंचांग कूट कर घन सत्व लेव बनाए, एक सप्ताह तक लीजिए, पेट कृमि मिट जाए। पेट के कृमि तो इसके साथ सेवन से ही मिटते ही हैं, साथ ही साथ नीम, नीम के गुण असीम।
नीम हमारे Ayurveda का एक बहुत अच्छा एंटीबायोटिक है और इसके सेवन से हमारे शरीर के स्रोत शुद्ध होते हैं, ब्लड प्यूरिफाई होता है और इस तरह की दुष्ट बीमारी में बहुत लाभ मिलता है। वैसे इसमें स्मेल बहुत आती है, लेकिन इसके गुण बहुत हैं। किसी भी प्रकार की खाज हो, खुजली हो, विवर्चिका, पामा, कंडू, कैसी भी बीमारी हो, सोराइसिस, अपरस, इसको प्रयोग करने से, इसकी मालिश करने से हर प्रकार की चमड़ीगत रोग में बहुत लाभ मिलता है। इसके लिए कहा भी है, तेल महामृच्यादि प्राप्त हो, मालिश हित कर जान, विष गवरों से परिगदित, अपरस रोग अवसान। अपरस यानी कि मंडल कुष्ठ यानी सोराइसिस, इसकी मालिश से हमारी खाल ठीक होने लगती है और इस तरह की बीमारी में बहुत लाभ मिलता है। मैंने इनको यही चीज़ें प्रयोग में दी, इनको बहुत लाभ मिला, आपने देखा और भगवान के आशीर्वाद से काफ़ी स्वस्थ है। वैसे मॉडर्न में इसकी जो दवाई चलती है वो स्टेरॉइड्स बेस्ड चलती हैं। शुरू में लाभ लगता है, लेकिन जब वो दवाइयाँ छुटती हैं तो बहुत बुरी तरह से तेज़ी से उभर के आती है और Ayurveda में इसका बहुत अच्छा इलाज है। और मैं इतना कहूँगा, मॉडर्न में मैंने किसी को ठीक होते इस बीमारी में नहीं देखा और हमारे यहाँ इस तरह के बहुत पेशेंट हैं जो बिल्कुल निरोगी हुए।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। और इसी के साथ कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए उनसे बात करते हैं।
जी।
हेलो।
हाँ जी, मैं रतिराम बोल रहा हूँ, बहरोड जिला अलवर।
जी, बहुत बहुत स्वागत है। क्या पूछना चाहते हैं वैद्य जी से?
वैद्य जी साहब, ये कब्ज है, बहुत सालों से कब्ज की बीमारी है, इसका क्या इलाज हो सकता है?
भगवान, आपकी उम्र कितनी है?
पचास।
कहीं तला हुआ बहुत ज़्यादा तो नहीं खाते आप?
नहीं।
या भूख बहुत ज़्यादा मारते हो, आपका खाना पीना नियमित ना हो, दिनचर्या व्यवस्थित ना हो?
नहीं, नियमित है खाना तो टाइम पे ही लेता हूँ, कम लेता हूँ।
जी, तो भगवान बहुत अच्छा होगा कि आप जब आपको अनुकूल लगे तीन चम्मच त्रिफला चूर्ण प्रातः खाली पेट पकाकर खूब अच्छी तरह पका लें एक गिलास पानी में, जब चौथाई रह जाए उसको छान लें और जब वह गुनगुना रह जाए उसमें एक चम्मच शहद मिलाकर आप सेवन करें। धीरे धीरे आपकी कोष्ठ शुद्धि होने लगेगी। और साथ में आप प्रवाही का हर चूर्ण एक एक चम्मच दिन में दो बार दूध या पानी के साथ सेवन करें और साथ में यदि त्रिफला घनवटी भी लें तो आपको ज़्यादा लाभ मिलेगा। दूसरा, कुछ चीज़ें हैं आप अपने भोजन में या खाने पीने में इसको इस्तेमाल करें, आपको लाभ मिलेगा। आठ दस मुनक्का मुनक्का का बीज निकाल करके थोड़ा काला नमक लगा करके आप सेवन करें, आपको पेट के लिए बहुत लाभ मिलेगा।
और तले भुने पदार्थ, जंक फ़ूड, इनको बिल्कुल वर्जित कर दें, बिल्कुल सेवन ना करें। मैं आपको ये उम्मीद करता हूँ धीरे धीरे लाभ आपको लिखने लगेगा। दस्तावर इसमें कोई दवाई नहीं है। हम लंबे समय यदि दस्तावर दवाई लें तो हमारी आंतों के ऊपर विपरीत प्रभाव दिखता है और पेट हमारा नियमित रहे तो मैं इतना कहूँगा कि आप प्रतिदिन चाहे तो बंद ही कर दें, उसकी जगह डाइजेस्टिव टी दो दो चम्मच पानी में उबालकर चाय की तरह आप सेवन करें, आपको निश्चित लाभ मिलेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। और इसी के साथ जाने का समय हो गया है, तो मैं चाहूँगी आप एक प्यारा सा दोहा हमारे दर्शकों को सुनाएं जिनसे उनका जीवन निरोगी बना रहता है।
जी, आज सोराइसिस की बात चली, खाज खुजली की बात चली। दाद के लिए मैं एक छोटा सा प्रयोग बताता हूँ। साबुन गंधक सर्जिका सज्जी आपको मार्केट से इजीली मिल जाएगी। साबुन गंधक सज्जिका सुहागे का संयोग, उक्त औषध अवलेपन से संशय दद्रु रोग। आप साबुन, गंधक, सज्जी और सुहागा इनका पेस्ट बना लें और जहां पर दाद हो, खाज खुजली हो, उसके ऊपर लेपन करें तो इस बीमारी से निजात मिलती है।
बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी, आप हमारे स्टूडियो में आए और इतनी अच्छी जानकारी हमारे साथ शेयर की।
जी धन्यवाद। जी।
तो दोस्तों, हमारे जाने का समय हो गया है, लेकिन हम जा इसलिए रहे हैं ताकि वापस आ सकें कुछ और अच्छी जानकारियों के साथ। तब तक के लिए आप इन नंबर्स पे कॉल करना मत भूलिएगा जो लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। अगर आप किसी भी बीमारी से जुड़ा कोई भी सवाल करना चाहते हैं, वैद्य जी से डायरेक्ट बातचीत कर सकते हैं, अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकते हैं, मेडिसिन ऑर्डर कर सकते हैं। और इतना ही नहीं, आप हमारे सारे एपिसोड्स यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। और मैं हमेशा से पहले भी आपको बताती आई हूँ कि वैद्य जी का एक फेसबुक पेज है Adarsh Ayurvedic Pharmacy के नाम से, उसे ज्वाइन करना मत भूलिएगा। वहाँ पर डेली ऐसी टिप्स मिलेंगी जिससे आपको कभी भी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ज़रूर ज्वाइन कीजिए Adarsh Ayurvedic Pharmacy. फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त, आप अपना ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए नमस्कार।